मनुष्य को जीवित रहने के लिए हवा से सांस लेने का महत्वपूर्ण अंग फेफड़ा होता है। अगर यह ना रहे या फिर किसी कारण से खराब हो जाए तो इंसान जिंदा नहीं रह सकता। वैसे यह बात तो सभी को पता है कि हमारे शरीर में फेफड़ा एक जोड़ी के रूप में पाया जाता है, मतलब इसकी संख्या दो होती है। गलत लाइफस्टाइल और खान पान के कारण फेफड़े के रोगियों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। हर साल लाखों लोग फेफड़े संबंधित बीमारियों से पीड़ित हो रहे हैं। आपको शायद यह बात पता होगी कि हमारी शारीरिक कार्यप्रणाली में किसी भी तरह का बदलाव दिखाई देने पर हमें अंदाज़ा लग जाता है कि हमारे किसी अंग में किसी प्रकार की समस्या हो रही है। जैसे यूरिन का रंग पीला देखने पर हम समझ जाते हैं कि हमारी किडनी में कोई परेशानी है या शरीर में पानी की कमी हो रही है। इसी प्रकार स्किन की कोई समस्या होने पर अंदाज़ा लग जाता है कि मेरे शारीरिक सफाई में कोई कमी है, लेकिन फेफड़े में समस्या होने पर समझना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इसके खराब होने पर कई लक्षण दिखाई देते हैं जिसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए फेफड़े के खराब होने के सभी लक्षण को जानना बेहद जरूरी हो जाता है। आपको यह बात तो पता ही है कि फेफड़े दो होते हैं, लेकिन आपको बता दें कि फेफड़े बहुत ही धीरे धीरे खराब होते हैं और कभी कभी तो लोगों को फेफड़े के खराब होने का जरा सा अंदाजा भी नहीं लग पाता और इससे पहले वह समझ पाए कि उनका फेफड़ा खराब हो चुका है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। इसलिए आज हम आपको फेफड़े के खराब होने के कुछ लक्षण बता रहे हैं, जिसे जानकर आप समय रहते सतर्क हो सकें। इससे पहले कि हम आपको इसके कुछ लक्षण बताना शुरू करें, आप एक बात का खास ध्यान रखिएगा कि सभी लक्षणों को जरूर जानें, क्योंकि किसी भी बीमारी के सारे लक्षण एक बार में ही नहीं शुरू हो जाते, इसलिए सभी लक्षणों को ध्यान से जानने की कोशिश करें। ध्यान दें, फेफड़े की बीमारी केवल बूढ़े लोगों में ही नहीं बल्कि नवजात बच्चे से लेकर हर उम्र के व्यक्तियों को हो सकती है, इसलिए वीडियो पूरी देखें। यह बात तो आप सभी को पता है कि फेफड़े का काम है सांस लेना, और अगर सही से सांस न लें तो कुछ परेशानियां जरूर हो सकती हैं। इसलिए अगर आपकी सांस टहलते हुए, सीढ़ी चढ़ते हुए या फिर कोई काम करते हुए फूलने लगती है तो इसका मतलब कि आपके फेफड़े में कोई परेशानी हो सकती है। कई बार तो ऐसा भी होता है कि आराम से लेटे हुए भी सांस फूलने लगती है। यह फेफड़े के किसी गंभीर समस्या के लक्षण हो सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा श्रम करने से अगर सांस फूलती है तो यह सामान्य सी बात है। फेफड़ों में कोई समस्या होने पर छाती में दर्द होता है। यह दर्द छाती की मांसपेशियों या फिर हड्डियों में भी महसूस किया जा सकता है। यह बहुत छोटी और बहुत गंभीर हो सकती है। अगर समस्या बड़ी हो जाती है तो इस मामले में व्यक्ति की जान भी जा सकती है, लेकिन सर्दी के समय में ठंड लगने से दर्द होना सामान्य सी बात है। खांसी आना एक सामान्य सी बात है, लेकिन यह बात आपको भी पता है, अगर लगातार खांसी आए तो यह कोई सामान्य सी बात नहीं है। फेफड़ों की समस्या होने पर लगातार खांसी आती है। आपको बता दें कि खांसी एक प्रतिरक्षा प्रणाली है जो बाहरी तत्वों से श्वसन नली को साफ करती है, लेकिन अगर यही खांसी बहुत अधिक आए तो यह फेफड़ों की बीमारी भी हो सकती है। बहुत ज़्यादा खांसी आने पर यह टीबी के लक्षण भी हो सकते हैं। फेफड़ों में किसी प्रकार की समस्या होने पर हाथों और पैरों में सूजन हो सकती है। वैसे यह सूजन दिल की बीमारी और फेफड़ों की बीमारी में वैसे यह सूजन दिल की और फेफड़ों की बीमारी दोनों में हो सकती है। इसके साथ जैसे जैसे समस्या बढ़ती जाती है वैसे वैसे सांसें छोटी होती चली जाती हैं।
त्वचा का रंग तो अक्सर बदलता रहता है और हर रंग का कोई ना कोई मतलब होता है और कोई ना कोई समस्या भी होती है। ऐसे ही फेफड़े में कोई समस्या आने पर त्वचा पर भी असर पड़ता है। इसकी वजह से व्यक्ति की त्वचा नीली या बैंगनी रंग की हो सकती है। इसे साइनोसिस कहते हैं। वैसे यह होठों और नाखून के इर्द गिर्द दिखाई पड़ता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस स्थिति में ब्लड को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। ध्यान दें, अक्सर दिल और फेफड़ों दोनों की समस्याओं के लक्षण एक जैसे होते हैं क्योंकि ये दोनों अंग एक दूसरे की बीमारियों से प्रभावित होते हैं।